ghatnachakra, Modern History. We'll start with the question answer series of our chapter number 1, Advent of European Companies. तो पहला क्वेश्चन है, in which year Vasco da Gama Calicut arrive करता है? तो सबसे पहली बात कि वा-, वास्को डी गामा एक पोर्टुगीज ट्रैवलर था और ये कैलिकट आता है 1498 में। तो option number B is the correct answer. तो यहाँ पे 1498 is the correct answer. ये कैलिकट के पोर्ट में आते हैं। डेट इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी याद कर लीजिए, 20 मई 1498 को आते हैं और उस टाइम पे यहाँ के राजा जो होते हैं वो जमोरिन होते हैं। ठीक है, फिर ये बाकी स्टोरीज जो हैं ये हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं थ्योरी पार्ट में। Next question is, when did Vasco da Gama come to India? तो ये हो जाएगा 1498। Next question is, who was the first Portuguese viceroy in India? तो पहले जो पोर्टुगीज वॉइसरॉय थे वो थे Alfonso de Almeida, sorry Francisco de Almeida. तो फ्रांसिस्को दी अल्मेडा ये पहले वॉइसरॉय होते हैं, सिर्फ अल्मेडा भी आप याद कर सकते हैं। Next question is, who among the following had welcome Vasco da Gama at Calicut? तो कैलिकट के पोर्ट पे जमोरिन जो राजा थे कैलिकट के, उन्होंने इनका वेलकम किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, यहाँ कुछ ट्रैवलर्स के नाम दिए गए हैं जिन्होंने कुछ कंट्री की खोज की है। तो पहले ट्रैवलर हो जाते हैं वास्को डी गामा जो कि पोर्टुगीज से आए थे, तो पोर्टुगल के वास्को डी गामा, और इन्होंने, अ, अच्छा, सो, सो, यहाँ पे वॉयेजर है और ये किस कंट्री को बिलोंग करते हैं? तो Vasco da Gama Portuguese, Christopher Columbus जो थे जिन्होंने अमेरिका की खोज की थी, तो यहाँ पे मैं लिख दे रही हूँ खोज कहाँ की की थी इन्होंने। तो वास्को डी गामा ने इंडिया का सी रूट ढूंढा था और क्रिस्टोफर कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो क्रिस्टोफर कोलंबस हैं ये थे स्पेन के, स्पेन के। देन है कैप्टन कुक। कैप्टन कुक जो थे ये यूके के थे और इन्होंने ऑस्ट्रेलिया की खोज की थी, ऑस्ट्रेलिया की। तस्मान, तस्मान जो थे ये हॉलैंड के थे और इन्होंने तस्मा-, अ, तस्मेनिया लैंड, तस्मेनिया लैंड या फिर तस्मन स्ट्रेट भी है वहाँ पे, और न्यूजीलैंड, इन दो जगहों की खोज की थी तस्मन ने। ठीक है, थे कहाँ के ये? ये थे हॉलैंड के। ठीक है, हॉलैंड के थे ये। तो इस तरह से ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following visitors to India did not belong to Portuguese country? तो डुआर्टे बारबोसा ये भी पोर्टुगीज के थे, डोमिंगो पेस भी पोर्टुगीज थे, फर्नाओ नू, नू, नूनीज ये भी इम्पोर्टेंट नाम हो जाता है। ये सब पोर्टुगीज ट्रैवलर थे, विजिटर्स थे जो कि इंडिया आए थे। बट पीटर मंडी जो थे ये ब्रिटिश थे जो कि शाहजहां के टाइम पे आए थे और इन्होंने अपनी राइटिंग्स में बनारस के बारे में डिस्क्राइब किया था। तो बेटी बेसिकली क्या होता था कि जब कोई एक ट्रैवलर आते थे और कहीं के गवर्नर आते थे साथ में, तो इनके साथ साथ कुछ ऐसे भी हिस्टोरियंस भी आते थे जो लेख लिखा करते थे कि इस रूलर ने या इस गवर्नर ने यहाँ पे विज़िट किया है और विज़िट करने पे हमने क्या-क्या देखा। तो ये एक यात्रा वृतांत टाइप का लिखा करते थे, तो उसी में ये नाम जो है ये फेमस हो जाता है, Duarte Barbosa, Domingo Paes, Fernao Nuniz का, और ब्रिटिशर्स में आ जाते हैं पीटर मंडी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the real founder of Portuguese power in India? तो ये हो जाएगा अल्बुकर्क, अल्फांसो डी अल्बुकर्क। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, next question is at which one of the following places in India did the Portuguese build their first fortress? तो पहला किला जो था वो इन्होंने पोर्टुगीज ने कहाँ बनवाया था? ऑप्शंस है, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा कोची। कोची में इन्होंने 1503 में पहला फोर्ट बनवाया था। ठीक है, तो पन, यहाँ पे फोर्ट जो है वो बेसिकली किस काम आता था? मान लीजिए अगर ये कुछ भी ट्रेड करने आ रहे हैं तो ट्रेड के जो सामान लाते थे वो इसी फोर्ट में रख दिया करते थे, तो ये वेयर हाउस के काम भी आता था, वेयर हाउस के काम आता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who were the first European to come to India for trade? तो सबसे पहले जो आए थे वो पोर्टुगीज आए थे 1498 में एज अ ट्रैवलर आए थे, और 1503 में इन्होंने पहली फैक्ट्री अपनी कोची में स्टैब्लिश कर दी थी। तो आंसर हो जाएगा पोर्टुगीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who were the first European to set up sea trade centres in India? तो पहले यूरोपियन जो है वो हो जाएंगे पोर्टुगीज।
Next question is among the following factories in Bengal the one established by Portuguese was. तो पोर्टुगीज़ ने जो बंगाल में फैक्ट्री इस्टेब्लिश की थी वो किया था हुगली में। तो हुगली की जो फैक्ट्री थी वो इनकी अपनी वेयर हाउस जैसा और एक फैक्ट्री जैसा तो काम करता ही था, बट यहाँ पे ये लोग पायरेसी का काम भी किया करते थे बे ऑफ बंगाल वाले एरिया में, ठीक है। तो यहाँ पे लूट, डकैती, चोरी एक्सेट्रा शिपेज, जो भी शिप्स आते थे वहाँ पे उनकी किया जाता था पोर्टुगीज़ के द्वारा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा हुगली, ठीक है। तो 1534 में पोर्टुगीज़ को परमिशन मिल गई थी बंगाल में फैक्ट्री सेटअप करने के लिए। सतगांव और चटगांव को चुना गया था। उसके बाद इन्होंने अपने पूरे बंगाल में ही अपनी फैक्ट्री स्टैब्लिश कर दी थी, ठीक है। और चटगांव को ग्रेट पोर्ट कहा जाता था, पोर्टुगीज़ का ग्रेट पोर्ट होता था, बट लेटर ऑन ये डिक्लाइन होने लग गया और इससे बेहतर पोर्ट जो था वो हुगली का पोर्ट बन गया था। जो पोर्टुगीज़ थे उनके लिए हुगली एक सेंटर ऑफ ट्रेड बन गया था, सेंटर ऑफ पायरेसी बन गया था। बाद में डचेस भी आते हैं और यहाँ पे ये चिंसूरा में अपना फोर्ट गस्टावस स्टैब्लिश करते हैं और डचेस के लिए चिंसूरा एक स्टैब्लिशमेंट की जगह हो जाती है। इनका जो ट्रेड सेंटर हो जाता है वो चिंसूरा से हो जाता है। फिर डेनमार्क के डैनिश लोग आते हैं, वो श्रीरामपुर को अपना सेंटर बनाते हैं कोल कलकत्ता में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with reference to Pondicherry consider the following statement. पहला दिया हुआ है, the first European power to occupy Pondicherry were the Portuguese. तो यहाँ पे ये स्टेटमेंट करेक्ट हो जाती है। Next statement is the second European power to occupy Pondicherry were French. तो यहाँ पे फ्रेंच नहीं है, यहाँ पे डचेस आते हैं जो सेकेंड यूरोपियन पावर होते हैं जो पौंडीचेरी को कैप्चर करते हैं। थर्ड है the English never occupied Pondicherry, ये भी गलत हो जाता है। डचेस के बाद यहाँ पे ब्रिटिशर्स आते हैं, तो इंग्लिश पर्सन्स आते हैं जो पौंडीचेरी को ऑक्यूपाई करते हैं। तो यहाँ पे तीनों स्टेटमेंट में से फर्स्ट स्टेटमेंट इज करेक्ट, तो आंसर हो जाएगा वन ओनली। ना पौंडीचेरी की हिस्ट्री ऐसी रही है कि यहाँ पे लाइन से पहले पोर्टुगीज़, फिर डचेस, फिर इंग्लिशमैन और लास्ट में फ्रेंच भी आते हैं यहाँ पे। तो पौंडीचेरी में तीनों कॉलोनियल, जो चारों कॉलोनियल रूल है, इम्पोर्टेंट कॉलोनियल रूल, ये सब यहाँ पे यूरोपियन पावर्स ने यहाँ पे कैप्चरिंग की रहती है और पौंडीचेरी को कब्जे में लिया रहता है। तो यहाँ पे आ, हम लोग पौंडीचेरी के देखते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट जो यूरोपियन पावर है जिन्होंने पौंडीचेरी को ऑक्यूपाई किया था वो थे पोर्टुगीज़। देन आते हैं डचेस, डचेस के बाद ब्रिटिशर्स भी ऑक्यूपाई कर लेते हैं 1793 में। बट फाइनली एक ट्रीटी ऑफ पेरिस होती है जिस जिससे ये हैंडेड कर, हैंड ओवर कर दिया जाता है फ्रांस को 1814 में, और ये बेसिकली फ्रेंच को पावर के अंडर ही रहा है। ज़्यादातर टाइम पौंडीचेरी जो है वो उस पर कंट्रोल जो है वो फ्रेंच लोगों का रहा है। Okay,
Was used as a base for piracy in the Bay of Bengal by. तो बेसिकली यहाँ पे लूट, लूट किया जाता था, जो भी शिप वहाँ से गुजरती थी बे ऑफ बंगाल से उसको लूट लिया जाता था। इसी को पायरेसी कहा जाता है। समुद्री लुटेरे जो होते हैं वो पायरेट्स होते हैं, और समुद्र में जो लूट होती है, जो शिप वगैरह की लूट होती है, उसको हम लोग पायरेसी नाम से जानते हैं। तो हुगली, हुगली पे जो बेस था वो पोर्टुगीज़ का था और इसको पायरेसी के लिए यूज़ भी पोर्टुगीज़ किया करते थे। So answer is A. Okay, तो यहाँ पे एक कासिम खान नाम के गवर्नर थे जिन्होंने शाहजहाँ के रेन में ये इस, इस फाइनली इस चीज़ को सबड्यू किया, ख़त्म किया और जितने भी थाउजेंड्स ऑफ पोर्टुगीज़ थे सबको इम्प्रिजन किया, सबको जेल में डाल दिया कि आप यहाँ पे चोरी डकैती करते हैं बे ऑफ बंगाल वाले एरिया में। ओके, सो कासिम खान शाहजहाँ के रेन, ये भी याद रखने वाली चीज़ है। Who used Hooghly as a base for piracy in the Bay of Bengal? तो of course answer is C, Portuguese. Next is which one of the following is connected with the blue water policy. तो यहाँ पे ब्लू वाटर पॉलिसी जो थी वो तो डी अल्मेडा की थी, फ्रांसिस्को डी अल्मेडा, इनकी ब्लू वाटर पॉलिसी थी फ्रांसिस्को डी अल्मेडा की। और इस पॉलिसी का मतलब ये था कि पोर्टुगीज़ जो होंगे वो should be the sole trade power in Arabian Sea and the Indian Ocean. तो अरेबियन सी पूरा पूरा और इंडियन ओशन पूरा, ये दोनों पोर्टुगीज़ के ही सोल ट्रेड पावर में आएगा। मतलब ये ट्रेड पावर जो है वो इनकी इस यहाँ पे ज़्यादा व्याप्त होगी और दूसरे यूरोपियन कंट्रीज़ को ये लोग इसमें एंट्री करने नहीं देंगे। ठीक है, तो इन्होंने एक ब्लू वाटर पॉलिसी निकाली। इन्होंने अपनी नेवी को सुप्रीम माना और अपनी नेवी पे ही ज़्यादा वर्क किया था। बेसिकली इनकी नेवल पावर बहुत स्ट्रॉन्ग थी और ये जानते भी थे और इस बात पे वर्क भी करते थे। Who among the following was the founder of Calcutta? तो कलकत्ता के जो फाउंडर थे वो थे जॉब कार्नॉक। जॉब कार्नॉक थे। तो जॉब कार्नॉक ने सेलेक्ट किया था Sutanuti, Sutanuti instead of Hooghly for the establishment of British Trade Center, and finally he founded Kolkata, जिसको उस टाइम पे कलकत्ता कहा जाता था।
Who founded Calcutta? तो अगेन सेम क्वेश्चन है, Job Charnock. With reference to the entry of European power in India, which one of the following statement is correct? The Portuguese captured Goa in 1499. The English opened their first factory in South India at Masulipatnam. In East India, in Eastern India, the English company opened its first factory in Orissa in 1633 under the leadership of Dupleix. Uh, the French occupied Madras in 1746. तो इसमें हमें बताना है which is not correct, इसमें से कौन सा गलत है। तो बेसिकली हमने पढ़ा था कि पोर्टुगीज़ जो है वो गोवा को कैप्चर करते हैं 1505 में, तो ये स्टेटमेंट तो गलत हो जा रही है। That means कि पहली हमारा जो आंसर होगा वो ए होगा। और इसमें हमें तीन बातें जानने को मिली कि इंग्लिश ने अपनी पहली फैक्ट्री मसूलीपट्टनम में शुरू की थी, और the eastern India की अगर हम बात करें, जो हमारा इंडिया है, अगर हम उसकी बात करते हैं तो इंडिया में जो ईस्टर्न साइड में जो फैक्ट्री है वो इन्होंने उड़ीसा में शुरू की थी 1633 में, और डुप्ले या डुप्लेक्स कहा जाएगा तो उन्होंने फ्रेंच को ऑक्यूपाई, फ्रेंच ने मद्रास ऑक्यूपाई किया था 1746 में, 1746 में। Okay, so answer is A. अच्छा सॉरी, यहाँ पे 1510 होगा, 1510 में, 1505 में तो, अ, अल्बुकर्क आए थे, गोवा इन्होंने कैप्चर किया था 1510 में। ओके सॉरी, यहाँ पे 1510 होगा, not 1499। Okay, hence option A is correct answer. The first to start joint stock company to trade with India. तो पहला जो, अ, इनमें से था जिन्होंने जॉइंट स्टॉक कंपनी खोली थी to trade with India was Dutch. तो डच ने एक जॉइंट स्टॉक कंट्री खो-, अ, कंपनी खोली थी। जॉइंट स्टॉक मतलब इसमें पब्लिक की, अ, प्राइवेट की भी पार्टनरशिप थी और वहाँ की जो गवर्नमेंट थी उनकी भी पार्टनरशिप थी। ये कुछ इस तरह की कंपनी थी, प्राइवेट भी थी गवर्नमेंट भी थी। बेसिकली जो जॉइंट स्टॉक कंपनी थी, डचेस जो थे, डच ये नीदरलैंड या हॉलैंड से आए थे, जो अभी करेंटली जो नीदरलैंड है वहाँ से ये आए हुए थे। और इनका जो ईस्टर्न हेडक्वार्टर था डच की कंपनी का वो था बताविया जकार्ता। तो बेसिकली ये ईस्टर्न साइड में, मतलब कि, अ, अ, south west Asia, south east Asia जो है, इधर इनका ट्रेड चलता था और इनका जो ट्रेड सेंटर था वो था जकार्ता में। Which of the following places the Dutch establish their trading centre in India? तो यहाँ पे, अ, डचेस के बारे में बात कर रहा है कि, कि कहाँ कहाँ उन्होंने अपना ट्रेडिंग सेंटर बनाया था। तो यहाँ पे ये है कि नागपट्टनम, चिनसूरा, मछलीपट्टनम जिसे मसूलीपट्टनम भी कहते हैं, सूरत, भरूच, आगरा, कोची, अहमदाबाद, पटना, ये सभी डचेस के कंट्रोल में थे। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। यहाँ पे वेरियस ईयर्स दिए हुए हैं, जिसमें जो इम्पोर्टेंट है वो होगा सूरत 1616 में, ठीक है, सूरत 1616 में, और पहली फैक्ट्री क्योंकि मछलीपट्टनम या मसूलीपट्टनम में है 1605 में, तो ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है हमारा। उसके बाद आगरा है, कोची है, पटना भी ये लोग गए थे, बट पटना की फैक्ट्री जिस साल ओपन हुई थी उसी साल बंद हो गई थी, पटना में ज़्यादा दिन रहे, स्टे नहीं किए थे। फिर नागपट्टनम, फिर चिनसूरा, इन सब जगह पे। तो दो, दो इम्पॉर्टेंट ये आपको याद होने चाहिए, एक मसूलीपट्टनम, सूरत 1616। कभी-कभी क्रोनोलॉजी ऑर्डर में भी लगाने के लिए आ जाता है, तो अगर आपसे सारे ईयर्स याद हो सकते हैं then it's well and fine, नहीं हो सकते तो ये दो याद कर लीजिए। Next is Dutch East India Company establish its factory at Patna in which year. तो यहाँ पे पटना का दिया हुआ है, 1632 में पटना में इस्टेब्लिश किया था। While it was closed in the same year, ये उसी साल बंद हो गई थी। Next question is which of the following is the correct statement. The modern Kochi was a Dutch colony till India's independence. तो मॉडर्न कोची जो है वो अभी वो डच की कॉलोनी थी जब तक इंडिया इंडिपेंडेंट नहीं हो गया। The Dutch defeated the Portuguese and build Fort Williams in modern Kochi. ठीक है, डचेस ने पोर्टुगीज़ को डिफीट किया और एक फोर्ट विलियम नाम से मॉडर्न कोची में बनाया। The modern Kochi was the first was first a Dutch colony before the Portuguese took over from them. Okay, तो मतलब इसमें ये कह रहा है कि कोची एक डच कॉलोनी थी जिसमें पोर्टुगीज़ ने बाद में कब्जा कर लिया था। Option D is the modern Kochi never became a part of British colony. Okay, तो यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट हमें बतानी है। करेक्ट स्टेटमेंट इज बी। तो डचेस ने डिफीट किया था पोर्टुगीज़ को, डच ने डिफीट किया पोर्टुगीज़ को और एक फोर्ट विलियम्स बनाया। यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, फोर्ट विलियम नाम से एक कलकत्ता में भी है, बट यहाँ पे ये दूसरा फोर्ट विलियम्स है। फोर्ट विलियम्स बनाया मॉडर्न कोची में, ये कोची का फोर्ट विलियम है जो डचेस ने बनवाया है। एक फोर्ट विलियम जो है वो कैलकाटा में है, बट वो ब्रिटिशर्स ने बनवाया है। Next question is the secret of success of East India Company in India was, पहला absence of nationalism in India, the company army received western training and they had modern arms. Company ने एक वेस्टर्न ट्रेनिंग ली थी और इनके पास मॉडर्न हथियार थे।
यहाँ पे इंडिया में एक नेशनलिज्म की फीलिंग, राष्ट्रवाद की फीलिंग्स थोड़ी एब्सेंट, एब्सेंट थी। और C option is India, Indian soldiers lacked fidelity, consequently the one who paid them sufficient could have them on their service. तो इंडियन सोल्जर्स जो थे उनको जो ज़्यादा पैसा देता था वो उनके साथ काम करना शुरू कर देते थे। ओके, तो यहाँ पे ये सारी स्टेटमेंट सही है, इस क्वेश्चन के हिसाब से यहाँ पे सारी स्टेटमेंट सही है, इसीलिए ईस्ट इंडिया कंपनी को फ़ायदा मिला। एक तो इंडिया में नेशनल राष्ट्रवाद नहीं था, उसके बाद इंडिया जो था वो उतना डेवलप नहीं था, यहाँ पे, अ, अच्छे हथियार नहीं थे, और इंडियन सोल्जर्स जो थे, सोल्जर्स क्या थे, यहाँ पे कुछ सोल्जर्स ऐसे हुआ करते थे जो लड़ाई होती थी तब उनको सोल्जर का काम दिया जाता था, और पीस टाइम पे जब लड़ाई नहीं होती थी तो वही फार्मर का काम करते थे। इतना पैसा नहीं था, और जिनके पास पैसे थे, अ, वो बेसिकली आर्मी में नहीं जाते थे, बट जिन, जिनके पास पैसा था वो लोग आर्मी में कहीं पे भी ज्वाइन कर लेते थे जहाँ उन्हें पैसा मिलता था। Next question is which of the following British company got the first charter permitting them to trade in India? बस ये आप याद कर लीजिए, ये है लीवेंट कंपनी। ये पहली कम-, ब्रिटिश कंपनी थी जिसे फर्स्ट चार्टर परमिट मिला था इंडिया में ट्रेड करने का, तो लीवेंट कंपनी हो जाएगी। 1600 में ये चार्टर दिया गया था, ठीक है, 1600 याद कर लीजिए। Next is which one of the following was the emperor of India when the British East India Company was formed in London. तो बेसिकली 1600 में इंडिया पे अकबर का राज था, तो अकबर हो जाएगा सही आंसर। तो ईस्ट इंडिया कंपनी जब इन-, लंदन में बन रही थी तो उस टाइम पे अकबर का शासन था इंडिया में। Next question is during the time of which Mughal emperor did the English East India Company establish its first factory in India? तो फैक्ट्री यहाँ पे आप समझ लीजिए एक वेयर हाउस होगा, गोदाम जैसा। यहाँ पे इनके कुछ आर्मी के लोग रहेंगे जो सिक्योरिटी करेंगे इसकी, और कुछ और ऑफिशियल्स होंगे। तो इस तरह की ये फैक्ट्री कही जाती थी, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रेड के लिए फैक्ट्री कही जाती थी, यहाँ से ट्रेड का जितना सामान आता था वो यहाँ पे रखा जाता था। तो during the time of which Mughal emperor, India में किसका शासन था उस टाइम पे जब ये पहली फैक्ट्री अपनी इस्टेब्लिश करते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी, तो वहाँ, यहाँ पे जहांगीर का शासन था। हमने देखा जब शुरू हुआ था तब अकबर का शासन था 1600 में, 1600 में, लेकिन 1605 में ख़त्म हो गया था। तो 1605 के बाद जब पहली फैक्ट्री इस्टेब्लिश हो रही है उस टाइम पे जहांगीर का शासन चल रहा था। और पहली फैक्ट्री 1611 में इस्टेब्लिश हुई थी, बट ये थोड़ी टेम्पोररी टाइप की फैक्ट्री थी, मतलब बस यहाँ पे इन्होंने एक टेम्पोररी सेटअप कर दिया था, बट जो परमानेंट सेटलमेंट हुआ था वो सूरत में हुआ था 1613 में। ठीक है, तो 1611 के टाइम पे इंडिया में जहांगीर का शासन था। ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने हैं कि टेम्पोररी फैक्ट्री मसूलीपट्टनम में ओपन हुई थी 1611 में, और परमानेंट फैक्ट्री जो थी वो सूरत में, अ, शुरू हुई थी 1613 में। Where did, next question is, where in India did Britishers set up their first factory in 1613? तो इसका आंसर हो जाएगा सूरत। अभी हमने पढ़ा यहाँ पे 1613 में सूरत में फैक्ट्री हुई है। ठीक है, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें दी हुई है कि जो कैप्टन विलियम हॉकिंस थे, ये नाम याद रखना है, कैप्टन विलियम हॉकिंस थे, ये 1608 में गए थे, अ, 1608 में गए थे और इन्होंने, अ, उस टाइम पे पोर्टुगीज़ का शासन था, मतलब पोर्टुगीज़ ने कैप्चर करके रखा हुआ था, अ, अहमदाबाद वाला एरिया, सूरत वाला एरिया। तो यहाँ पे इन्हें प्रॉब्लम हो रही थी। Ahmedabad Surat was in under Portuguese, तो यहाँ पे इन्हें प्रॉब्लम हो रही थी सेटअप करने में अपनी, अपनी फैक्ट्री, क्योंकि ये लोग करने नहीं दे रहे थे, पोर्टुगीज़ ऑलरेडी यहाँ पे एक पावर में था। तो इसलिए कैप्टन हॉकिंस आए 1608 के टाइम पे मुग़ल कोर्ट के पास एक परमिशन लेने कि क्या हम यहाँ पे फैक्ट्री सेटअप कर सकते हैं। तो उस टाइम पे उन्होंने, उन्हें परमिशन नहीं मिली। उसके बाद एक, अ, स्वाली का युद्ध हुआ था 1613 में। 1613 में स्वाली का युद्ध हुआ जिसमें अंग्रेज़ जीत गए थे और इन्होंने फाइनली अपनी फैक्ट्री इस्टेब्लिश कर ली। तो अगर बैटल ऑफ स्वाली पूछा जाएगा, बैटल ऑफ स्वाली, तो ये 1613 में हुआ था और इसके बाद सूरत में इन्होंने फैक्ट्री इस्टेब्लिश कर दी थी। Next question is, in the first quarter of seventeen century in which of the following was were the factory of the East India Company located? तो भरूच, चिकाकोल और, अ, त्रिचिनोपोली ये दिया हुआ है। तो यहाँ पे आंसर है वन ओनली। ये, अ, इस तरह के क्वेश्चंस, अ, अक्सर पूछे जाते हैं, तो बस आपको लोकेशन पता होनी चाहिए क्या इन जगहों पे फैक्ट्री स्टैब्लिश हुई थी कि नहीं हुई थी। तो यहाँ पे हमें बस ये याद रखना है कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी स्टार्टिंग में, मतलब 1600 के आसपास, 17वीं सेंचुरी में 1600 के आसपास इनकी फैक्ट्री स्टैब्लिश हो गई थी आगरा में, आगरा में।
और अगर गुजरात के साइड देखा जाए तो अहमदाबाद, बड़ौदा, बरोच 1619 में यहाँ पे हो चुकी थी। मसूलीपट्टनम हम देख ही चुके हैं 1611 में हुई थी। एक आरमा गांव जगह है और हरिहरपुर, बालासोर मतलब उड़ीसा में भी इन्होंने फैक्ट्री इस्टेब्लिश कर दी थी 1633 के आसपास। और फाइनली बंगाल यानी कि हुगली में इन्होंने सोलह सौ इक्यावन में, 1651 में हुगली में भी इस्टेब्लिश कर दी थी। यहाँ पे याद क्या करना है, कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस पता होने चाहिए कि यहाँ पे ऑलरेडी इनका सेटअप हो चुका था। तो स्टार्ट करते हैं ये लोग यहाँ से गुजरात से। गुजरात के बाद एक आगरा में इन्होंने बनवाया था, फिर उसके बाद साउथ में मसूलीपट्टनम में हो रहा है, आरमा गांव में हो रहा है, ईस्ट साइड हरिहरपुर, बालासोर उड़ीसा में। अगर दो तीन बार इसको रीड करेंगे तो याद हो जाएगी एक बार में कि, अ, ईस्ट इंडिया कंपनी का सेटअप एक्चुअली कहाँ लाए करता था। Next is the first factory of East India Company was established at. तो पहली फैक्ट्री मैंने आपको बताया था 1613 में स्वाली का युद्ध हुआ था और उसके बाद सूरत में इन्होंने फैक्ट्री इस्टेब्लिश कर दी थी। Which of the follow, which of the British official defeated Portuguese at Swali? तो स्वाली के युद्ध जो हुआ था वो कैप थॉमस बेस्ट नाम के थे, कैप्टन थॉमस बेस्ट, इन्होंने ये, अ, जीत, जीता था। इन्होंने ही ब्रिट-, ब्रिटिशर्स को लीड किया था और पोर्टुगीज़ के अगेंस्ट वॉर किया था और ये जीत गया था। तो थॉमस बेस्ट। देन है next question is which one of the following European trading company was the first to establish its factory at Surat? तो पहली यूरोपियन ट्रेड कंपनी जिन्होंने सूरत में फैक्ट्री इस्टेब्लिश की थी वो कौन सी थी? तो इसका आंसर है इंग्लिश। इसका आंसर हो जाएगा इंग्लिश। तो यहाँ पे क्या होता है कि जब पोर्टुगीज़ रह रहे होते हैं सूरत में तो उन्होंने अपनी फैक्ट्री इस्टेब्लिश नहीं की थी, वहाँ पे वो उन्होंने कैप्चर करके रखा हुआ था। फैक्ट्री जो इस्टेब्लिश हुई वो इंग्लिश ने किया 1613 में। तो यहाँ पे 1613 में इनकी परमानेंट फैक्ट्री इस्टेब्लिश हुई थी। फिर नेक्स्ट जो डचेस थे वो 1616 में यहाँ पे आते हैं और फ्रेंच जो हैं वो यहाँ पे 1668 में आते हैं। तो ये तीनों याद रखिए बिकॉज सूरत एक ऐसी जगह है जहाँ पे इंग्लिश भी थे, ब्रिटिशर्स भी थे, मतलब डचेस भी थे और फ्रेंच ने भी इस्टेब्लिश की थी अपनी फैक्ट्री। ओके, तो यहाँ पे एक जंक्शन ऐसा आता है जहाँ पे ये कन्फ्लिक्ट की सिचुएशन हो जाती है बिकॉज तीनों फैक्ट्रीज यहाँ पे हैं। तो 1613 में ब्रिटिशर्स आए, डचेस आए 1616 में और फ्रेंच सबसे लास्ट में आए 1668 में। In the year 1613 where was the English East India Company give, given permission to set up a factory trading post? तो 1613 सूरत है, answer is Surat.
Next question is Bombay was take over by, take over by English East India Company from. तो बॉम्बे जो है वो पहले पोर्टुगीज़ के पास था, but later British East India Company को पोर्टुगीज़ ने ही दे दिया था। ओके, पोर्टु-, पोर्टुगीज़ जो थे उन्होंने दे दिया था ईस्ट इंडिया कंपनी को। तो पोर्टुगीज़ के एक, अ, क्राउन थे, उन्होंने ब्रिटिशर्स को दिया था जब इंग्लैंड के राजा चार्ल्स टू ने शादी की थी पोर्टुगीज़ के प्रिंसेस कैथरीन ऑफ ब्रेगेंजा से। ठीक है, तो ये 1661 की बात है। उस टाइम पे बॉम्बे को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया गया था। एक एनुअल रेंट लिया गया 10 पाउंड का। ओके, 10 पाउंड का एक एनुअल रेंट पे, मतलब बहुत कम हुआ करता था जिस तरह से बॉम्बे का एरिया देखा जाए, और बॉम्बे का जो लोकेशन था वो काफ़ी इंपॉर्टेंट था। तो ब्रिटिश के हाथ में एक बहुत इंपॉर्टेंट पावर आ गई थी बॉम्बे की, और ये 1661 की बात है। Next question is which English governor of East India Company in India was expelled by Aurangzeb. तो औरंगज़ेब ने ये जो एक गवर्नर थे इंग्लिश गवर्नर, इनको निकाल दिया था, और ये इनका नाम था सर जॉन चाइल्ड। तो बेसिकली इनका, इनकी गलती ये थी कि इन्होंने जो एक सेक्रेड मुस्लिम का जो एक सेक्रेड प्लेस होता है मक्का, मक्का को कैप्चर करने की कोशिश की थी, इसीलिए इनको इन-, इंडिया से बाहर निकाल दिया गया था। ओके, तो इन्हें मक्का पिलग्रिमेज पे अपना कैप्चर करने की कोशिश किया था। तो निकाला किसने था? औरंगज़ेब ने निकाला था, because औरंगज़ेब वैसे भी काफ़ी एक स्ट्रिंजेंट मुस्लिम था, मतलब इसको अपने धर्म के प्रति काफ़ी ज़्यादा लगाव था और ये ऐसा कोई भी चीज़ बर्दाश्त नहीं करता था जिसमें कहीं धर्म की बात आती थी। Next question is which one of the following was the immediate cause for of the first Carnatic war. तो पहले तो फर्स्ट कार्नेटिक वॉर है क्या, तो इसके अगर मैं आपको इसका थ्योरी बताती हूँ तो ये कुछ ऐसा वॉर है जिसमें ब्रिटिशर्स जो थे वो फ्रेंच से वॉर कर रहे हैं और ये कर्नाटका के आसपास हो रही है, तो इसीलिए इसको कार्नेटिक वॉर कहते हैं, कभी-कभी कर्नाटका वॉर भी कहा जाता है। तो पहला जो कार्नेटिक वॉर का कारण था वो ये था कि ब्रिटिशर्स ने एक फ्रेंच शिप को कैप्चर कर लिया था, जिसकी वजह से फ्रेंच जो थे वो काफ़ी परेशान हो गए थे और, अ, गुस्से में आ गए थे और इन्होंने इस-, इनसे वॉर डिक्लेयर कर दिया था। बेसिकली इस वॉर के, फर्स्ट कार्नेटिक वॉर के और भी बहुत सारे कारण हैं, ये हम लोग लेटर ऑन पढ़ेंगे।
फर्स्ट कर्नाटक वॉर हुआ था 1746 से 48 के बीच में। इसमें कारण ये था कि ऑस्ट्रिया जो था आ, मतलब आ, यहाँ पे यूरोपियन एक कंट्री है ऑस्ट्रिया, यहाँ पे इन्होंने एक सक्सेशन कर दिया था यूरोप में, मतलब कुछ टेंशन चल रही थी वहाँ पे ऑस्ट्रेलिया पे, ऑस्ट्रिया जो थे, सॉरी ऑस्ट्रिया पे फ्रेंच ने कब्ज़ा कर लिया था, फिर ब्रिटिशर्स उन लोगों को बचाने चले आए थे। इस तरह से वहाँ पे ऐसा हुआ था। इंडिया में ये हुआ था, ये तो आउटसाइड इंडिया की बात चल रही थी। इंडिया में ये हुआ कि कैप्टन बर्नेट नाम के एक ब्रिटिशर ब्रिटिश थे, उन्होंने एक फ्रेंच शिप को कैप्चर कर लिया था। ऑल्सो यहाँ पे एक और चीज़ हुई थी कि जो पॉलिटिक्स था इंडिया में, राजाओं राजा बनाने के पीछे जो पॉलिटिक्स चल रहा था उसमें फ्रेंच चाहते थे किसी और को राजा बनाना और ब्रिटिशर्स चाहते थे किसी और को राजा बनाना। इस तरह की भी एक वॉर चल रही थी दोनों लोगों में। और फाइनली यहाँ पे क्या होता है, एक बैटल ऑफ सेंट थोम होता है अदियार नदी के किनारे, ठीक है। और फिर आउटसाइड इंडिया एक ट्रीटी होती है एग्स ला चपेल की, एग्स ला चपेल की फोर्टीन सत्रह फोर्टी एट में, और जिसके बाद ये वॉर जो है वो एंड कर दी जाती है। ओके, तो इंडिया में जो वॉर हुई है वो है बैटल ऑफ सेंट थोम, ये हुआ था सत्रह फोर्टी सिक्स में, ठीक है। और ये वॉर चलती रहती है। फाइनली सत्रह फोर्टी एट में एक्सला चपेल की संधि होती है जो कि बाहर होती है, इंडिया के बाहर, लेकिन इसका असर ये होता है कि इंडिया में भी ये वॉर जो है वो बंद हो जाती है उस टाइम पे। तो याद यहाँ पे ये रखना है आपको कि कर्नाटिक वॉर है क्या। तो प्रथम कर्नाटिक वॉर जो थी वो हुई थी सत्रह फोर्टी सिक्स से फोर्टी एट के बीच में। है क्या ये? ये एंग्लो फ्रेंच राइवलरी है एंड एंग्लो फ्रेंच वॉर है। बाहर, इंडिया के बाहर क्या कारण था? ऑस्ट्रिया पे कब्ज़ा करने का कारण था, और इंडिया के अंदर ये कारण था कि इन्होंने एक फ्रेंच शिप को कैप्चर कर लिया था, ये एक कारण था। दूसरा कारण ये था कि इंडिया के राजा बनने के पे पॉलिटिक्स हो रही थी। जैसे जो निज़ाम थे हैदराबाद के, उन्होंने किसी का नाम सजेस्ट किया, Nizam of Hyderabad. Okay, Nizam of Hyderabad ने एक नाम सजेस्ट किया कि दोस्त अली नाम का एक आदमी बन जाएगा मद्रास प्रेसिडेंसी का हेड करेगा। बट दोस्त अली क्या नहीं बन पाए क्योंकि उनका उनकी डेथ हो गई थी। तो इसके बाद इनके बेटे जो थे उनके बीच चंदा साहिब नाम था उनका, तो चंदा साहिब और नेक्स्ट दूसरे जो नॉमिनी, निज़ाम के दूसरे नॉमिनी अनवरुद्दीन, इनके बीच में वॉर हो गई। ना चंदा साहिब के सपोर्ट में फ्रेंच आ गए थे और अनवरुद्दीन के सपोर्ट में ब्रिटिशर्स आ गए थे। तो यही लड़ाई होती है जिसको हम बैटल ऑफ सेंट थोम कहते हैं, अदियार नदी के किनारे हुआ था 1746 में। और उसके बाद इंडिया के बाहर एक संधि हुई एक्सला चपेल की 1748 में, जिसके बाद यहाँ का भी युद्ध रोक दिया गया और वहाँ का भी युद्ध रोक दिया गया, बट फाइनली कोई रिजल्ट नहीं निकला था, इसीलिए सेकेंड कार्नेटिक वॉर होती है, वो हम लोग बाद में पढ़ेंगे। Next question is the Carnatic war was fought between. तो अभी मैंने आपको बताया इंग्लिश और फ्रेंच के बीच में ये वॉर हो रखी है। फिर मैच द फॉलोइंग है कि पहला कार्नेटिक वॉर दिया है, थर्ड कार्नेटिक वॉर दिया है, सेकेंड कार्नेटिक वॉर दिया है। ओके, यहाँ पे कुछ दिया हुआ है कि ended by treaty of Paris, Britishers हार जाते हैं, इनकॉन्क्लूसिव वॉर होती है, मतलब कोई निष्कर्ष नहीं निकलता है, इनको मैच करना। और नेक्स्ट ऑप्शन है फर्स्ट मैसूर वॉर, पहला मैसूर वॉर, और फोर्थ है ended by treaty of Aix la Chapelle. तो मैंने आपको बताया अभी कि पहला कार्नेटिक वॉर जो था उस पर ये हुआ था, उसमें ये हुआ था ended by treaty of Aix, Aix la Chapelle. तो मतलब हमें ये तो पता चल गया कि ए का आंसर हो जाएगा फोर, मतलब कि पहला जो फर्स्ट कार्नेटिक वॉर है वो एंड हुआ है एक्सला चपेल से, इस ट्रीटी के साथ एंड हुआ है। जो सेकेंड कार्नेटिक वॉर है, जो ऑप्शन नंबर बी है वो है थर्ड कार्नेटिक वॉर। तो थर्ड कार्नेटिक वॉर में एक ट्रीटी ऑफ पेरिस हुई थी, ये हम लोग लेटर ऑन पढ़ेंगे। जो सेकेंड कार्नेटिक वॉर थी वो भी हमने नहीं पढ़ा है। इसमें जो बैटल थी वो इनकॉन्क्लूसिव थी, इसका कोई भी निष्कर्ष नहीं निकला था। और, अ, नेक्स्ट जो हमने देखा कि मैसूर वाला जो वॉर था, फर्स्ट एंग्लो मैसूर वॉर, उसमें ब्रिटिशर्स हार गए थे हैदर अली से। लेटर ऑन हम लोग पढ़ेंगे आगे। सो ऑप्शन हो, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है ऑप्शन नंबर सी, because एक कोड ही मैच कर गया था इसका। तो नेक्स्ट हो जाएगा ये हमारा पूरा कि फर्स्ट कार्नेटिक वॉर एंड हुआ था ट्रीटी ऑफ एक्सला चपेल से, थर्ड कार्नेटिक वॉर एंड हुआ था ट्रीटी ऑफ पेरिस से, सेकेंड कार्नेटिक वॉर इनकॉन्क्लूसिव हो गया था और पहला मैसूर वॉर में ब्रिटिशर्स हार गए थे। Okay, then next question is with reference to treaty of Aix la Chapelle जो कि 1748 में हुई थी। ये याद रखिएगा बिकॉज 1746 से 48 हमारा फर्स्ट कार्नेटिक वॉर चला है। तो यहाँ पे इनके बारे में बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। The first Carnatic war was ended, इसके बाद the English got back Madras. तो यहाँ पे ये होता है कि दोनों ही स्टेटमेंट सही है बिकॉज इंग्लिश जीत गए थे इस बैटल को, तो इन्होंने इन्हें मद्रास वापस मिल गया होगा और जो पहला कार्नेटिक वॉर था वो एंड हो गया था। Okay, With the end of Europe war, first war of Carnatic also ended. बाहर भी, मतलब इंडिया के बाहर भी ख़त्म हो गया और ब्रिटिशर्स को मद्रास वापस मिल गया। देन है who among the following was the first European to initiate the policy of taking part in the quarrels of Indian princes with a view to acquire territories. तो क्या होता था, इंडियन प्रिंसेस की जितनी भी लड़ाइयाँ हुआ करती थी, जो भी क्वारल्स, आपसी जो लड़ाइयाँ हुआ करती थी घर, उनके घरों में, वो, अ, अगर किसी को पता चल जाता था, किसी, अ, यूरोपियन को, तो वो उनके उस लड़ाई में पार्ट ले लेता था ताकि उसको वो टेरिटरी मिल जाए। तो इनका नाम है डुप्लिएक्स या डुप्ले। ये जो थे ये पहले यूरोपियन थे, बेसिकली फ्रेंच थे, फ्रेंच थे जो लोगों के, अ, जो इंडियन प्रिंसेस थे उनकी लड़ाइयों में पार्ट लिया करते थे। So the next question is, in India among the following location the French establish their earliest factory. तो फ्रेंच ने जो अर्लीस्ट फैक्ट्री इस्टेब्लिश की थी वो सूरत में की थी। फ्रेंच मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया था 1668 में सूरत में इन्होंने फैक्ट्री इस्टेब्लिश की थी। 1664 में फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का फॉर्मेशन हुआ था और यहाँ पे इन्होंने फैक्ट्री इस्टेब्लिश की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, French East India Company was constituted during the reign of. तो लुइस 14 थे, लुइस 14, इनके टाइम पे ही French East India Company constitute हुई थी। मैंने आपको बताया था 1664 में। Next question is, who among the following is considered the founder of French company in India? तो इंडिया में जो फ्रेंच कंपनी फॉर्म हुई थी उसके फाउंडर थे कोलबर्ट। 1664 में फाउंडर थे Colbert. Next question is, which of the following factories of Bengal was established by Dutch? तो इसमें more than 2 correct answer हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा चिंसूरा और हुगली। डचेस ने बंगाल में दो फैक्ट्री इस्टेब्लिश की थी अपनी, एक चिंसूरा में और हुगली में। पहली जो डच फैक्ट्री इस्टेब्लिश हुई थी बंगाल में वो थी पीपली में 1627 में। 1627 में कुछ डेटा याद होने चाहिए बिकॉज फैक्ट्रीज़ के बारे में पूछा भी जाता है। और उसके कुछ दिन बाद, अ, बालासोर में, उड़ीसा में इन्होंने शिफ्ट कर दिया था। फिर बंगाल में हुगली में इन्होंने इस्टेब्लिश किया, उसके बाद चिंसूरा में इस्टेब्लिश किया और इस तरह से बाकी फैक्ट्रीज इस्टेब्लिश हुई थी। लेटर ऑन इन्होंने डच फैक्ट्री इस्टेब्लिश की कासिम बाज़ार में, पटना में, ढाका में, मालदा में और बालासोर में।
Next question is the French failed to establish power in Deccan because. तो फ्रेंच जो थे वो डेक्कन की तरफ, मतलब इधर बॉम्बे या फिर, अ, और कर्नाटका वगैरह इधर की तरफ में अपनी, अ, फैक्ट्री इस्टेब्लिश नहीं कर पा रहे थे या पावर इस्टेब्लिश नहीं कर पा रहे थे। उसका कारण क्या था? तो प-, पहला ऑप्शन है Dupleix was not a capable general. तो क-, ये डुप्ले जो थे ये फ्रेंच के ही थे, तो ये केपेबल जन-, जनरल नहीं थे। दूसरा है कि English had a strong army. तीसरा है French were not liked by Indians, Indians पसंद नहीं करते थे फ्रेंच को। और डी है Pondicherry was not a strategic centre. ठीक है, तो ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे इंग्लिश का प्रॉपर कंट्रोल था वहाँ पे, क्योंकि फ्रेंच वैसे भी बहुत बाद में आए थे, 1668 में आए थे, 1664 के आसपास आए थे, तो मतलब उस टाइम पे ब्रिटिशर्स काफ़ी पावरफुल हो चुके थे, उस टाइम पे काफ़ी वॉर हो चुकी थी, तो ब्रिटिश ने एक पावर डेक्कन पे इस्टेब्लिश कर लिया था, तो उसके बाद वहाँ पे वो फ्रेंच को आने नहीं दे रहे थे। उस टाइम फ्रेंच जो थी वो उनके कंपैरिजन में काफ़ी वीक थी। Next question is the following European power entered into India Indian trade at one time और the other. Select the correct chronological order of their entry. ठीक है, तो यहाँ पे कुछ यूरोपियन पावर दी गई है, हमें क्रोनोलॉजी बतानी है कौन पहले आया फिर बाद में आया। तो सबसे पहले तो पोर्टुगीज़ आए थे, उसके बाद डच आए थे, उसके बाद इंग्लिश आई थी, फिर उसके बाद फ्रेंच आए थे। ठीक है, तो इस तरह से ये पूरा ऑर्डर है। ऑप्शन हो जाएगा 4 2 1 3, that means B. Okay, यहाँ पे कुछ डेटा भी दिया हुआ है, इसको पढ़ लेते हैं। तो पोर्टुगीज़ की कंपनी फॉर्म हुई थी 1498 में, Dutch East India Company form हुई थी 1602 में, English East India Company form हुई थी 1600 में, बट ये आने में इनको परमिशन नहीं मिल रही थी, तो 1611 में इन्होंने पहली फैक्ट्री इस्टेब्लिश की थी। हाउएवर डच जो थे उनकी कंपनी बाद में बनी थी, लेकिन इंडिया में ये इस्टेब्लिश पहले हो गए थे। ओके, तो डचेस के बारे में, फिर उसके बाद एक डेन्स भी आए थे। ठीक है, ये डेनमार्क से आए थे, डेनमार्क के भी लोग आए थे, लेकिन ये कुछ ज़्यादा साल रहे नहीं थे इंडिया में, और ब्रिटिशर्स ने इनको ज़्यादा रहने नहीं दिया था, इसलिए इनकी हिस्ट्री ज़्यादा अवेलेबल नहीं है। तो बस याद रखिए कि डेनमार्क से भी लोग आए थे 1616 में। फिर फाइनली फ्रेंच आए थे 1664 में, ठीक है। तो यहाँ पे ये याद होना चाहिए, इसमें कुछ कंपनीज़ के नाम भी दिए हुए हैं, ठीक है। इतना इनकी खुद की लैंग्वेज में है ये, जैसे डच लैंग्वेज में लिखा हुआ है इसलिए ये याद नहीं रखना है, बस Dutch East India Company. Britishers की भी जो कंपनी थी उसका भी नाम था Governor and Company of Merchants of London trading into the East Indies. बस नॉलेज के लिए याद रखना हो तो रख सकते हैं आप। Next question is, list 1 दिया हुआ है, लिस्ट 2 दिया हुआ है। तो Pondicherry, Goa, Tranquebar, Sadras, Dutch, French, Portuguese, Danish, Danes, ठीक है। तो गोवा ऑफ कोर्स हमें पता है कि पोर्टुगीज़ का था और पौंडीचेरी जो था वो फ्रेंच की कॉलोनी थी, ठीक है। दो ऑप्शन हमें मिल चुके हैं, तो ए का हो जाएगा हमारा 2, ए का 2 और बी का हो जाएगा हमारा 3। सिमिलरली ट्रांक्यूबार जो हो जाएगा वो हो जाएगा डेन्स का और सदरस जो है वो हो जाएगा डचेस का। ठीक है, इस तरह से हम लोग एलिमिनेट करके भी मैच द फॉलोइंग टाइप के क्वेश्चंस कर सकते हैं। ओके, सो इस तरह से आंसर दिया हुआ है same. Next question is identify the region where European got best shora, ठीक है, शोरा एंड ओपियम। तो यूरोपियन जो थे वो बेस्ट शोरा यहाँ पे ये जो होता था ये यूज़ किया करते थे इंडिया में, इसकी उसको उगाते थे शोरा को, और ओपियम जो हमारा, उम, अ, जो ड्रग्स के लिए भी यूज़ होता है वो भी यहाँ पे इसकी, अ, कल्टीवेशन किया करते थे। तो जो बेस्ट होता था वो बिहार में मिलता था इनको। तो दो रीजन्स थे जहाँ से यूरोपियन यहाँ पे कल्टीवेट करके अपने कंट्री में सप्लाई करते थे। Next question is during British rule which region of India was famous for production of opium. तो अभी मैंने अभी आपको बताया कि ओपियम की खेती के लिए फेमस था Bihar. Next question is who among the following European were the last to come to pre independence pre independence India as trader. तो यहाँ पे जो लास्ट थे मैंने आपको बताया 1664 में सबसे लास्ट जो आए थे वो आए थे फ्रेंच। ओके, तो ये भी डेटा याद कर सकते हैं, फिर से मैं रिवाइज़ करवा रही हूँ, ये ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं। पोर्टुगीज़ 1498 में आए थे, पहली फैक्ट्री इन्होंने कोची में इस्टेब्लिश की थी 1603 में। डचेस 1602 में आए थे और इनकी पहली कंपनी फॉर्म हुई थी 1602 में, और ये मसूलीपट्टनम में इन्होंने फैक्ट्री इंडिया में फर्स्ट फैक्ट्री इस्टेब्लिश की थी मसूलीपट्टनम में 1605 में। इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 में या 1599 में बन चुकी थी, बट पहली फैक्ट्री जो थी वो सूरत में इस्टेब्लिश हुई 1613 में। फ्रेंच जो थे वो 1664 में इनकी फैक्ट्री कंपनी बन गई थी, पहली फैक्ट्री इस्टेब्लिश की थी इन्होंने सूरत में 1668 में। ओके, ये डेटा आपको याद होना चाहिए।
Next is which of the consider the following assessment of land revenue of the of the basis of nature of the soil and the quality of crops. तो लैंड रेवेन्यू दिया जाता था कि किस तरह की आपकी सॉइल है या आपके क्रॉप्स की क्वालिटी क्या है। दूसरा ये है कि मोबाइल कैनन्स, मतलब एक तरह का जो चलता फिरता जो बंदूक होता था, आर्मरी होती थी, वो वारफेयर में यूज़ करते थे। टोबैको और रेड चिलीज़ का कल्टीवेशन करते थे। ये इंग्लिश के बारे में इनमें से कौन सी बातें सही है? ओके, तो यहाँ पे मोर देन वन ऑप्शन होगा। तो बेसिकली इनमें से कोई भी बात सही नहीं है, none of the none of these होगा, क्योंकि जो असेसमेंट ऑफ लैंड रेवेन्यू है, sorry, assessment of land revenue on the basis of nature of soil and quality of crops, ये शेर शाह सूरी के टाइम से होता है, ठीक है। और अकबर ने भी ये किया था, जो ब्रिटिशर्स से बहुत पहले से ये होता आया है। टोबैको और रेड चिलीज़ का जो कल्टीवेशन है इंडिया में, वो पोर्टुगीज़ ने किया था। और जो चलता फिरता मोबाइल कैनन्स जो है वारफेयर में यूज़ होता है, ये मुगल्स के टाइम से यूज़ होता है। तो इनमें से कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो ब्रिटिशर्स ने पहली बार की है, ये ऑलरेडी इंडिया में होती आई है। Next question is with reference to causes of the success of British and failure of the French in India, which of the following statement are correct? Getting huge wealth and manpower from conquest of Bengal by Britishers पहला है। दूसरा है naval superiority of the British. तो ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन से कॉजेज़ हैं जो ब्रिटिशर्स के सक्सेस के लिए इम्पॉर्टेंट थे और जिसके वजह से फ्रेंच जो है वो फेल हो गए। तो इनको ह्यूज वेल्थ और मैन पावर मिलता था बंगाल से ब्रिटिशर्स को, ये बात सही है। नेवल सुपीरियरिटी जो थी वो ब्रिटिशर्स की अच्छी थी फ्रेंच के कंपैरिजन में, तो इसमें बोथ वन एंड टू हो जाएगा आंसर, ये हो जाएगा हमारा। इस तरह से ये एक चैप्टर नंबर वन ख़त्म हुआ है। अब हम लोगों का चैप्टर शुरू होता है जिसमें हम ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब के बारे में देखेंगे हम लोग। तो ये हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। Thank you for watching the lecture.